Hello everyone, good morning you all of you and welcome to my channel Logic Pathshala. So guys, आज की video में हम करने वाले हैं 23 june 2020 की इम्पॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन। सो गाइस, अगर आप video रोज़ देखते होंगे तो आप सभी को पता होगा कि हम एक दिन में ओनली 10 current affairs के क्वेश्चंस करते हैं, लेकिन ये 10 क्वेश्चन ही इतने इंपॉर्टेंट हैं आपके जितने भी आने वाले एग्जाम्स हैं वहाँ से यहाँ पे क्वेश्चन ज़रूर बनेंगे। सो गाइस, video को पूरा देखें, पूरे 10 के 10 क्वेश्चंस की एक्सप्लेनेशन को समझें और लास्ट में जो क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के लिए दिया जाता है वो आप ज़रूर अटेंड करें। सो गाइस, अगर आपको video पसंद आए तो इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर सकते हैं, सभी के साथ प्लीज़ इसे शेयर करें video को, एंड जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। सो स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं video का Pdf file का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी अगर आपको कोई भी वीडियोस देखनी है current affairs से रिलेटेड या फिर बाकी अदर सब्जेक्ट से रिलेटेड, सो आप हमारे चैनल की playlist ओपन करें, वहाँ से आपको सारे कैटेगरीज़ के अलग अलग playlist प्रोवाइड किए गए हैं। आप आसानी से अपने मनपसंद playlist को ओपन करके वीडियोस देख सकते हैं। सो, आज की current affairs में देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? When was International Yoga Day celebrated? So answer is option number A, 21 june को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। अगर हम बात करें देखिए इस बार की थीम की, क्योंकि आपसे थीम भी पूछी जा सकती है, थीम का मतलब होता है विषय। सो, इस बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 का विषय था योगा फॉर हेल्थ। ठीक है, आप देख लें अच्छे से, yoga for health and yoga at home. ठीक है, ये थी इस बार की थीम, ध्यान रहेगी, yoga for health, yoga at home इस बार की जो थी विषय था। योगा दिवस इसलिए मनाया जाता है ताकि सभी लोग जो है वो योग से प्रेरित हों और योग करें, क्योंकि जब आपको पता है कि जो योग है वो हमारी बॉडी के जो मसल्स हैं, जो ब्लड सर्कुलेशन है, उसको बहुत तेज करता है, अच्छे से हमारी बॉडी फिट रहती है। सो सभी को इस दिवस के बारे में जागरूक करने के लिए 21 जून को ये दिवस मनाया जाता है। 2014 में संयुक्त महासभा में अपनी स्थापना के बाद 2015 से बनाना शुरू किया गया था, यानी यूएन में यानी संयुक्त राष्ट्र महासभा में 2014 में इसका प्रस्ताव रखा गया था, लेकिन 2015 से इस दिवस को लगातार मनाया जा रहा है 21 जून को। ध्यान रहेगा, थीम भी ध्यान रहेगी। सो चलते हैं फिर हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। गाइस, अगर किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम हुआ करे, आपको क्वेश्चन समझ नहीं आया या कोई भी प्रॉब्लम हो, उससे आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आपका डाउट पूरी तरीके से क्लियर कर दिया जाएगा। और अगर आपको video अच्छी लग रही हो सो प्लीज़ आप अपना फीडबैक ज़रूर दें कि आपको video कैसी लग रही है।
सेकंड क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, लॉन्च पुस्तक जिसका नाम है क्लारा एंड द सन के लेखक कौन है? Who is the author of the book launch Klara and the sun. तो आपसे आपको अगर एग्जाम का अपने पूरा देखा होगा कि किस तरीके से पैटर्न बनता है, तो वहाँ से आपको बुक्स एंड ऑथर्स से क्वेश्चन ज़रूर बनता है। तो जो हाल फिलहाल की बुक लॉन्च हुई है, जो फेमस फेमस बुक्स हैं वो काफ़ी बार आपसे एग्जाम में बनती हैं, तो आप यहाँ से ज़रूर ध्यान रखें। तो ये बुक आप ध्यान रख सकते हैं क्लारा एंड द सन, इसके लेखक का नाम है Kazuo Ishiguro. Option B is the right answer. ये ब्रिटिश उपन्यासकार हैं काजुओ इशिगुरो, ये इन्होंने पुस्तक लिखी है। काजुओ इशिगुरो को 2017 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार भी दिया, मतलब इनको मिला है। तो आपसे क्वेश्चन इस तरीके से भी बन सकता है कि भाई क्लारा एंड द सन के जो लेखक काजुओ इशिगुरो हैं उन्हें किस वर्ष नोबेल पुरस्कार मिला था, ऐसे भी बन सकता है, क्योंकि आपको पता है भाई एग्जामिनर का दिमाग घूम गया तो किसी भी तरह से क्वेश्चन बन सकता है। सो इसलिए मैं आपको क्वेश्चन का हर एक पॉइंट ऑफ व्यू बता देती हूँ जो बन सकता है। तो ध्यान रहेगा 2017 में इन्हें साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिला था और इन्हें 4 बार मैन मैन बुकर पुरस्कार से भी नामांकित किया गया है। ठीक है, तो ये पुस्तक ध्यान रखना क्लारा एंड द सन, और लेखक का नाम बिल्कुल ध्यान रखें काजुओ इशिगुरो। फोटो देख सकते हैं, साइड में फोटो मैं लगा देती हूँ कुछ बीच बीच में, सो आप उससे भी थोड़ा सा आपका इंटरेस्ट बना रहेगा और आपको ध्यान भी रहेगा उससे। ठीक है गाइस, चलें अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। सो video को बिल्कुल मिस नहीं करना, आगे आपको और भी बहुत अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे इस वीडियो में। सो पूरी वीडियो एक बार ज़रूर देखें। क्वेश्चन 3 में पूछा गया है कहाँ 66 मिलियन साल पुराना जीवाश्म अंडा पाया गया है। Where is the 66 million year old fossilised egg found? कहाँ पाया गया है? अंटार्कटिका में पाया गया है। Option D is the right answer. Antarctica के सीमोर द्वीप पे से पाया गया है, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं क्योंकि पूछा जा सकता है कि भी अंटार्कटिका के भी कौन से द्वीप पर इसकी खोज हुई है, तो सीमोर द्वीप पर इस जीवाश्म अंडे की खोज हुई है जिसकी उम्र करीब 66 मिलियन वर्ष बताई गई है। साइड में देख सकते हैं इस तरीके का अंडा है पूरा, मतलब अजीब सा पत्थर जैसा दिख रहा है। ठीक है, तो ये इस तरीके का दिखता है। इसका नाम भी इन्होंने रख दिया है, इसका नाम क्या रख दिया है? द थिंग इसका नाम रख दिया है। तो भाई ये भी ध्यान रखना है, ये पूछ सकते हैं कि भाई जो 66 मिलियन साल पुराना जो आप अंडा मिला है उसका नाम क्या रखा गया है, तो द थिंग इसका नाम रखा गया है। उन्होंने बताया कि ये जो अंडा है लगभग 20 सेंटीमीटर से 29 सेंटीमीटर तक इसका नापा गया है।
ये अभी तक का दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा अंडा है और माना जा रहा है कि अंडा एक विलुप्त समुद्री छिपकली या फिर सांप का हो सकता है जो डायनासोर के टाइम पे थे, तो बड़े-बड़े होते थे उस टाइम पे जानवर, तो उसका ये अंडा हो सकता है। तो आपको यहाँ से दो चीज़ें ज़रूर ध्यान रखनी है, एक तो सीमोर द्वीप पर इसे मिला है, अंटार्कटिका के सीमोर द्वीप पर, और इसका नाम रखा गया है द थिंग। याद रहेंगे दोनों चीज़ें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। सो प्लीज़ क्वेश्चंस को बिल्कुल अच्छे से पढ़ें। एक बार तो current affairs आप मॉर्निंग में उठ के या दिन में कभी भी अपना रूटीन रख लें कि आपको एक टाइम जो भी आप अपना टाइम रखें पूरे दिन का current affairs आपको उस टाइम पे पढ़ना है। आपको video रात में ही प्रोवाइड हो जाती है 12 बजे के बाद, सो आप मॉर्निंग में इस किसी भी टाइम पे देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार मुकेश अंबानी दुनिया के कौन से सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं? यानी दुनिया के जो अमीर व्यक्तियों की लिस्ट जारी की है उसमें मुकेश अंबानी जो है वो कौन से नंबर पर आते हैं? मेन हमसे ये बात यहाँ से पूछी गई है। Mukesh Ambani has become the richest person in the world according to Bloom billionaires index. हमें उनका मतलब उनके नंबर बताना है कि कौन से नंबर पर आते हैं, तो ध्यान रखना वो वर्ल्ड रिचेस्ट पर्सन की जो लिस्ट है उसमें नाइन्थ नंबर पर आते हैं मुकेश अंबानी। अगर बात करें फर्स्ट नंबर पर कौन है, तो आप सभी को पता होगा फर्स्ट नंबर पे तो एक ही रहते हैं जिनका नाम है जेफ बेजोस। ये अमेज़ॉन के मालिक हैं और लगातार ही ये जो है वो दुनिया के सबसे धनी व्यक्ति की जो लिस्ट है उसमें शीर्ष पर आते हैं। लगभग इनकी जो टोटल संपत्ति है वो 160 डॉलर बिलियन डॉलर है, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर बिल गेट्स का है एंड थर्ड नंबर है मार्क जुकरबर्ग जो कि फेसबुक के संस्थापक है। जो अंबानी है वो नाइन्थ नंबर पे आते हैं। सो आपको मैंने क्या बताया, आप शुरू के तीन ज़रूर ध्यान रखें। First Jeff Bezos, second, second है Bill Gates, third Mark Zuckerberg and Mukesh Ambani, क्योंकि इंडिया के हैं सो इसे ध्यान रखें, नाइन्थ नंबर पर आते हैं, ठीक है। याद रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। कभी आप सोचें कि यहाँ पे ये तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो यहाँ पे इम्पॉर्टेंट नहीं बताया जाता, इसलिए प्लीज़ video को कंप्लीट देखें एंड रोज़ देखें। फिफ्थ क्वेश्चन देखें क्या है, विश्व बैंक ने किस देश में नौकरी और आर्थिक सुधार के लिए 1.05 बिलियन डॉलर देने की घोषणा की है? In which country has the World Bank announced 1.05 billion dollar for jobs and economic recovery? तो भाई कौन से देश को वर्ल्ड बैंक जो है वो इतने डॉलर रुपए देगा? So answer is option number C, Bangladesh. विश्व बैंक ने बांग्लादेश में जो नौकरियां को नौकरियों के सुधार के लिए और आर्थिक सुधार के लिए जो इतनी बड़ी रकम है इसे देने की घोषणा की है। इसके तहत क्या किया जाएगा कि जो बांग्लादेश है वो अपने जो भी टेक्निकल फील्ड है, जो भी उनका आर्थिक सुधार बिगड़ गया है, उसको वो फिर से क्या करेंगे, डेवलप करेंगे इन सारे पैसों से। क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण काफ़ी ज़्यादा जॉब्स में भी प्रॉब्लम हो गई है, इकोनॉमिक कंडीशन भी ख़राब हो गई है, उन सभी को ठीक करने के लिए वर्ल्ड बैंक ने बांग्लादेश को 1.05 बिलियन डॉलर देने की जो है वो घोषणा की है। याद रहेगा। अब यहाँ से दो टर्म के बारे में मैं बताऊंगी। पहला बताते हैं विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक के बारे में। देखिए वर्ल्ड बैंक जो है वो एक अंतर्राष्ट्रीय आप कह लीजिए संस्था है जो क्या करती है, राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास कार्यों में आर्थिक सहायता देती है। यानी अगर मान लीजिए किसी राष्ट्र में डेवलपमेंट होना है या फिर कोई विकास का कार्य होना है तो ये लोन प्रोवाइड करती है। ठीक है, इसकी जो स्थापना हुई थी ये जुलाई 1944 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है वर्ल्ड बैंक का। इसके अलावा मैं बता, वर्ल्ड बैंक के जो सीईओ हैं उनका नाम है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, ध्यान रहेगा। अब इसके बाद जो बांग्लादेश है इसके बारे में बात कर लेते हैं। सो बांग्लादेश की कैपिटल जो है वो ढाका है। बांग्लादेश में करेंसी चलती है बांग्लादेशी टका और बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर का नाम है शेख हसीना। ठीक है, साथ ही साथ आप ये भी ध्यान रखें क्योंकि जितनी भी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं वो सभी यहाँ पर आपसे डिस्कस कर लिया जाता है, कोई भी चीज़ छोड़ी नहीं जाती, इसलिए वीडियो के एक्सप्लेनेशन को आप ज़रूर देखें। अगले क्वेश्चन पे चलें तो सिक्स क्वेश्चन में देखिए पूछा गया है जर्मन बुक ट्रेड का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार जो है वो किसने जीता है? Answer is option number D, Amartya Sen ने जीता है। साइड में फोटो भी देख सकते हैं, अमर्त्य सेन है ये। ये नोबेल पुरस्कार विजेता, यानी इन्हें पहले नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है। ये नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्री है और दार्शनिक मतलब फील्ड में इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है और अभी इन्हें जर्मन बुक ट्रेड का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार भी मिला है। छियासी वर्ष की है ये, हार्वर्ड में प्रोफेसर हैं और पिछले नोबेल पुरस्कार विजेता भी हैं। इनको नोबेल पुरस्कार जो मिला था ये वैश्विक न्याय के सवालों के रूप में और लंबे दशक तक ये जो काम कर रही हैं ना जो शांति के लिए, उसके उपलक्ष्य पर तो अर्थ देखिए नोबेल पुरस्कार तो इन्हें अर्थशास्त्र में मिला था और ये जो इतने लंबे दशक लंबे दशक तक जो ये अच्छा काम कर रही हैं उसके लिए इन्हें जर्मन बुक ट्रेड का 2020 का शांति पुरस्कार दिया जा रहा है। पिछले साल जो पुरस्कार मिला था ये ब्राज़ील के फोटोग्राफर थे जिनका नाम यहाँ पर मेंशन भी है, सेबेस्टियो सलगाडो को मिला था 2019 का जर्मन बुक ट्रेड का शांति पुरस्कार और जो 2020 का मिला है वो अमर्त्य सेन को मिला है। ध्यान रहेगा, अमर्त्य सेन नोबेल पुरस्कार विजेता भी रह चुके हैं और अब इन्हें जर्मन बुक ट्रेड का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार भी इन्होंने जीत लिया है। Option D is the right answer of the six question.
सेवन क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, अमेरिकी वायुसेना में मास्टर सार्जेंट के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन बनी है? Who became the first woman to be appointed as a master sergeant in the US Air Force? ये पहली महिला है जो अपॉइंट हुई है, ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए बनेगा ये। तो ऑप्शन इसका है ए, जोएन एस बास इनका नाम है, साइड में फोटो आप इनकी देख सकते हैं। ये 1993 में वायुसेना में शामिल हुई थी और अभी इन्हें यानी जोएन एस बॉस को आ, मास्टर सर्जन के रूप में जो है वो नियुक्त किया और ऐसी पहली महिला बनी, क्योंकि इससे पहले कोई भी महिला को किसी भी सैन्य सेवा के प्रमुख के तौर पर आ, सेवा देने का मौका नहीं मिला है। यानी किसी को भी पहले मास्टर नहीं बनाया गया है, आपके लिए जो हेड नहीं बनाया गया किसी महिला को, ना ही कोई महिला ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ के सदस्य के तौर पर सेवा दी है किसी भी महिला ने। तो ये पहली ऐसी महिला बनी है जिन्हें अमेरिकी वायुसेना में मास्टर सर्जन के रूप में नियुक्त किया गया। सो, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनेगा बिकॉज ये फर्स्ट वुमेन है। याद रहेगा इनका नाम जोएन एस बास इनका नाम है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। सेवेंथ का A option is the right answer. Next question है एट्थ क्वेश्चन, किसे बीएमडब्ल्यू इंडिया का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? Who has been appointed the new chairman of BMW India? So answer is option number C, Vikram Pawah को बीएमडब्ल्यू इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। साइड में फोटो देख सकते हैं। ये 1 अगस्त 2020 से अपना जो कार्यभार है वो संभालेंगे। अगर बात करें इन्होंने जगह किसके लिए, यानी विक्रम पावाह से पहले कौन थे, तो उनका नाम था अर्लिंडो आई के सिरा, इनका नाम था। ये मुख्य वित्त अधिकारी थे और इनकी जगह लेंगे विक्रम पावाह। याद रहेगा बिल्कुल। पावा देखिए पहले से ही बीएमडब्ल्यू के साथ जुड़े हुए हैं, 2017 से जुड़े हुए हैं, लेकिन अब इन्हें अध्यक्ष बना दिया गया है। So answer is option number C. Ninth question देखिए क्या है हमारे पास, पैंतालीसवां दो दिवसीय भारत विचार शिखर सम्मेलन कब आयोजित कराया जाएगा? When will the forty fifth two day India think summit be held? So answer is option number D, 21 22 जुलाई को जो है वो ये आयोजित किया जाएगा पैंतालीसवां दो दिवसीय भारत विचार शिखर सम्मेलन। सो अगर हम बात करें कि जो भारत विचार शिखर सम्मेलन है ये भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच ये जो आयोजित किया जा रहा है, तो भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका की आर्थिक भागीदारी और दोनों देशों के बीच जो संबंध है उसके सकारात्मक परिणाम को दिखाने के लिए ही इसे आयोजित किया जाता है। और इस बार ये आयोजित किया जाएगा 21-22 जुलाई 2000।
को। ध्यान रहेगा, इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखना कौन से नंबर का है, ये फोर्टी फिफ्थ नंबर का है। तो क्वेश्चन आपसे इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। सो नाइन का option number D is the right answer. Next question is question number tenth में पूछा है, भारत का कौन सा राज्य ऑनलाइन कक्षा पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला राज्य बना है? सो ये क्वेश्चन तो मैं आपको बता चुकी हूँ, बट फिर भी मैंने ये क्वेश्चन रखा है आपके रिवीजन के लिए। तो देखते हैं कितने लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो याद है। सो आंसर है option number A Madhya Pradesh. I hope so सभी लोगों ने मध्य प्रदेश ही आंसर लगाया होगा। इट मीन्स आप पढ़ रहे हो अच्छे से, ठीक है। मध्य प्रदेश ने ही क्या किया है, ऑनलाइन कक्षों के संचालन पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया है प्राइमरी और प्री प्राइमरी के लिए। क्योंकि देखिए आप सभी को पता है कि जो प्राइमरी क्लास के बच्चे होते हैं वो ऑनलाइन कैसे पढ़ पाएंगे। अब ऑफलाइन में भी बच्चों को लिखवाना पड़ता है, अगर उन्हें कुछ चीज़ समझ में नहीं आती है तो उनकी कॉपी पर उनको लिखवाना पड़ता है। आप ऑनलाइन में ये सारी चीज़ें कैसे करा सकते हो, ठीक है। तो इसलिए जो है वो ये प्रतिबंध लगा दिया है। और इसके अलावा राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा जारी आदेश के अनुसार कक्षा, कक्षा छः से आठ तक की जो ऑनलाइन कक्षाएं हैं वो प्रतिदिन दो सत्र में की जाएंगी और हर एक सत्र में तीस से पैंतालीस मिनट तक की जो उनकी अवधि होगी। और इसके अलावा जो ऑनलाइन क्लास है उसके संचालन में चीन में बने ऐप्स का इस्तेमाल इसका सबसे बड़ा कारण है, क्योंकि हम सारी जो ऐप्स एप्लीकेशन यूज़ करते हैं वो चाइनीज़ एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और आपको पता है कि इस टाइम तो चाइनीज़ एप्लीकेशन पर काफ़ी प्रतिबंध भी लगाने के बारे में बात हो जा रही है। सो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब मध्य प्रदेश की बात हुई है तो इसके बारे में बात करें, कैपिटल भोपाल है मध्य प्रदेश के, सीएम शिवराज सिंह चौहान है और गवर्नर का नाम है लालजी टंडन। सो ध्यान रहेगा गाइस, आज की तो हमारे दस क्वेश्चन फिनिश हो गए। अब आज का प्रश्न देखते हैं जिसका आंसर सभी लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। सो क्वेश्चन है हमारा, सो देखिए आज का क्वेश्चन क्या है, किसे एन आई पी एफ पी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? Who has appointed as the president of N I P F P? Urjit Patel, Vivek Sen, Prakash Joshi या फिर Subhash Mehra. So please guys comment करके ज़रूर बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। लास्ट वीडियो का क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो मैंने आपसे पूछा। सो लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा था कि कौन सा देश एशियाई युवा पैरा गेम्स 2021 की मेजबानी करेगा। So answer is option number A Bahrain. बहुत के बच्चों ने इंडिया लगाया था। भारत को पहले मेजबानी का मतलब जो होस्ट था वो भारत को ही दिया गया था, लेकिन उसके बाद चेंज हो गया, उसके बाद बहरीन अब जो है वो इसको होस्ट करेगा। सो कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी, चेंज अपने आंसर को कर दे, बिकॉज अब जो डिसाइड हुआ है वो बहरीन हुआ है कि भाई बहरीन ही होस्ट करेगा 2021 का एशियन यूथ पैरा गेम्स को। सो वीडियो हमारी आज की समाप्त होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आए सो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
एंड अगर कोई प्रॉब्लम, कोई क्वेरी हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई क्वेश्चन अगर आपको पूछना हो वो भी पूछ सकते हैं। एंड गाइस, जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो वो फटाफट से सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि सबसे पहले हमारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, good bye, keep learning and keep share. Thank you.